हाथो मुन्ना मैं फिर आप लोग के लिए एक नए टॉपिक जो डेमो के रूप मैं देने जा रहा हूं और आप लोग बिल्कूल मस्ती से विडियो को देखो और एक बात मैं बताना चाहूंगा मुन्ना विडियो को ध्यान से देखना और विडियो को जितने तुम अटेंजन होका देखोगी उतने ही तुमें क्लियर्टी मिलेगी और समझ में आएगा और क्यमस्ट्री का और आनंदु आएगा मजा आएगा तुमें तो देखो पिछले में लेक्चर में डेमो मैंने दिया था द्रमान सरक्षन के नियाब और उम मिने जो टॉपिक मैं लेकर चलता हूं ये इस्थिर आनुपाढ या निश्चित संगतन का नियम है मतलब ये मुंना इसमें बताना चाहूंगा कि इस्थिर आनुपाढ के क्यों मतलब यह है जो भी निया गया थे एक निश्चित आनुपाढ कह रुप में दिया था connection निश्चित इसे मतलब को भी quantity एक निश्चित अनुपात में रहेगी तब भी होई ठीक है तो मैं यह बता लोगा देखिए सबसे पहले यह टॉपिक आज का यह रहा आप लोग का question भी लिख रहता हूं इस्थिर question सबसे पहले मैं इतना पता हूंगा आप लोगो इस्थिर अनुपात पात का नियाम या इस्थिर संभटन संभटन का नियाम से क्या समझते हैं ठीक है देखो मना अगर इंग्लिस बोलो भी तो बोलो भी यह चीज़ क्या प्राइब क्या चीज़ what do you mean ठीक है यानि क्या लॉफ डीफिनित प्रोपर्शन डीफिनीक कम अटलब होता है इस्थिरी यानिशिर ठीक है और लॉफ मने नियम होता है पेर ही अगर इंग्लिस इसका इंग्लिस मैं बताना यहां से लेकर यहां तक इंग्लिस बताऊं तो मैं लिग भी देता हूं क्या चीज जान लो law of definite definite proportion का मतलब होता है अनुपाद proportion बस इंग्लिस भी जान गए ठीक है इस तिर अनुपाद या निशित अनुपाद का नियम क्या है मुन्ना एक बात मैं पहले बोलना चाहूंगे मेरे बात को ध्यान से रखना यह वास्तों में जो है यह नियम जो है इस नियम को 1799 इस भी में 1799 इस भी में बैज्यानिक का नाम था प्रावुष्ट प्रावुष्ट ने दिया था और यह नियम किसी योगिक के बारे में कंपाउंड की बारे में बताया था कि जो भी जोगिक होते हैं ओ ततों के एक निश्चित भार के ततों के एक निश्चित आयतन के विचार से बने होते हैं यानि कोई भी जोई की जो होगा मुन्ना एक निश्चित रेश्यों में बना होगा जैसे एक्जांपल थोड़न बात करने था जड़ा देखना ध्यान से जैसे कहने का मतलब यह है कि कहा था उन्हेंने बताया यह चीज़ कि अगर जल का सुत्र यह है जल का सुत्र यह है ति यह दो ततों से निलकर बना है जल कितने ततों से निलकर बना है दो ततों से ओ कौन-कौन मुन्ना एक है हाइड्रोजन एक है हाइड्रोजन अग दूसरा है मुना ओक्सीजन दूसरा है ओक्सीजन जब ये दोनों ने कम्बिनेशन किया सन्यों किया तो ये जल बना लेकिन बात है कि किस अनुपात में सन्यों किया यही जो अनुपात बताएगा यही निशित अनुपात के नियम को समझाएगा तो मैं एक बात आप लोगों बतना चाहूंगा ध्यान रखना मुना हाइड्रोजन के भार आप लोगों ने तेंथ क्लास या नाइंथ क्लास में गुर्देयों ने याद करवाया होगा कि एक होता है और ऑक्सिजन के भार आप लोगों ने याद किया होगा सोल्ला ध्यान रखना क्या चीए ऑक्सिजन का भार सोल्ला यान जिसको बहुत मॉलीकुलर वेट याद करना होना सर्ट ने जब पढ़ाया होगा तरहसे लिखा होगा सोडिया में गारह तेईस एगारह जो होगे जेड परमारू संख्या और ये जो होगया परमारू भार तेईस ये क्या है परमारू भार तेईस मैं ये सारा लिखाऊंगा वैसी oxygen का होता परमालू शनकर Z का value होता 8 Z होता है आठ और मुनना यह जो होता परमालू भार जो होता है सुल्ण ठीक है अनुपात का मतलब क्या होता मुनना दो quantity का भीन यही नो अनुपात होता है तो देखो पहले जो है वो पहले मैंने रखा जो बाद में है उसको बाद में रखा तू कैगो है तो दूगो इकडगो है तो एगो एगो है ठीक है? आना बात करना देखो एगो हाइडरोगन का भार कितना बोलो हेज़ों का अहें कि इतने हैं दूह है दूसरे इसमें भी बुरया को प्नेय बात हुआ अगर यह माल लो कि हैं जो है तुम्हारा कोई वस्तू है क्या है कोई वस्तू है तो लेकिन तुम्हें दो बस्तू खडनी है देख यहां पे तो कितना होगा है दूरुपया होगा कि नहीं होगा बतां होगा द दो बसु को धाम कितना होगा दो रुपया होगが बतान एंपारन की कंज कितना मेला बताँ अनुपात आठ यानि कहने का मतला मैं युँ ही कह दूँ कि देखो मुना जल एक योगी के है ठीक है आप जल को समुद्र के जल हो नदी के दर जल हो तलाब के जल हो या पुखरे का हो या जील का हो कहीं से क्यों ना तुम जल को प्राप्ट करो जल दो ही ततों से मिलकर बने होते हैं मुना एक हाइड्रोगन और दूसरा ओक्सीजन एक हाइड्रोगन एक ओक्सीजन दो ही ततों से मिलकर बने होते हैं मुना शमझ मेरा बात आ गया और इन दोनों ततों में इन दोनों ततों का अनुपात जो होगा भरात्मक भर के अनुसार, एक अनुपात 8, एक गड़ाम हाईडरोजन, जब 8 गड़ाम तुम्हारा ओक्सीजन से सनियो करेगा, तब जल वनाएगा, ऐसे तुम नहीं कह सकते हो, कि सर दो गराम हम लेते हाइड्रोदन और पाँच गराम लेते हैं अक्सीजन नहीं ये रॉं में थने मुना जब भी तुम्हें लेना होगा तो एक अनुपात आठ जैसे मालो कि हम ले इसको चार तो इसको हमें लेना पड़ेगा कितना रेशियो में ऐसा करना होगा मुझे कि मेरे को यहां ऐसा मेले तो यहां लोगा 32 कट करो आठ एक चार एक चार अचार वाठी 32 यानि इस रूप में होना चाहिए एक और चीज़ मुना देख कारबन के बात करता जरा एक और जांपर लेता जरा सुनते जाना देखो एक और जांपर ले रहा हुँ तो लोग सामें ध्यान रखना क्योंकि यह बिसारा यह जो भी रसाइनी की एक होते हैं सभी कंपांड ने लिए बात ध्यान देखो थीक है दोनों जगमों से लोगे एक निश्चित ही अनुपात मिलेगा क्या चीत कि अगर वायुमंडल में कर्बन डायोकसाइड है तभी सुत्र से ओटू ही होगा मुंळायोगिक णिखाई देगा अचाहिए गुलीत जल में जो कर्बन होता है उसका विसुत्र यह बात है जल में हो या वायुमंदल में हो इसका अनुपाप क्या होगा बताओ मुना कार्बन के देखो मुना तुने पढ़ा होगा क्या चीज कि परमानु संख्या जो होता इसका जेड जो होता मुना 12 होता है नहीं होगा तो मैं याद कराओं इसके लिए टेंसल मत लेना औ और इसका प्रमानु भार होता है मापकरना फुरणा फ्रॉणा संक्याच्य और प्रमानु भार वार्भर होता है ठीक है आपने ओक्सीजन प्रमानु अपने मुन्स कर भद ना देख बोगो बताओ अब ये वताओ तुम ना क्या शिक वात अभिछान रखने हो एगी अनुपात कुछीकों ले सकते हो लेकिन पहला जोरा तरह उसको ही लेना चाहिए तो एक तो ये जोल बता किसे अनुपात में बना होगा इसी अनुपात में carbon biooxygen तो carbon कई वो दिखा जरा देखो एको तो carbon कबार कितना है बार आच्छा oxygen के बताओ तो oxygen कई वो दिखा जरे जरा देखो 2 पो और एको कबार सोलला तो कितना लिखो में दुगुणा सोलला अब मुनना टताओ इसको कटा तो कटाएगा चार से चर्टियां इबारा चर्चल उपे सोलगा अर्थाक तुम्हें मिल गया तीन बटा में आज अर्थाक कहने का मतलब कोई पुछेगा बताओ CO2 के संगटन में CO2 के निर्मान में CO2 जो कार्बन डियोकसाइडिक जोईग बनी है इसके निर्मान में कार्बन और ऑक्सिजन के अनुपात क्या होता है भरात्मक रूप से तो तुम बताना सर्थ तीन अनुपात क्या होता है आर्था आर्थ तीन गराम कार्बन को जब आठ गराम ऑक्सिजन से सन्यों कराओगे तब मिलेगा तुम्हें CO2 कार्बन डाई ऑक्साइड यह बात मेरा क्लियर हो गया होगा अब मैं क्या संधाना चाहता हूँ यह संजो देखो मुना यह कहा गया बताया यह किसने प्रावुष्ट ने बताया कि योगी के जो होते हैं क्या बोला कि दो या दो से अधिक तत्तों के भार के विचार से एक निश्चित अनुपात में रसाइनिक सन्योग के फल स्वरूप बनते हैं इसका मतलब यह है कहने का ताथ परे दो या दो से अधिक ततों को लेना ठीक है उसका अपना एक अनुपात होता है और यदि उस अनुपात में लेकर सन्योग करा दोगे मिला दोगे तो जुस्त जोई को बनाना चाहते हो जोई तुम्हारा बन जाए जैसे तुम जल बनाना चाहते हो तो इसमें दो या दो से अधि कम से कम दो ततों होना चाहिए, तो दो ततों में मैंने कार्ब अधि हाइड्रोजन और ओक्सिजन को लिया, तो ये बोला प्रावुष्ट ने कि अधि तुने हाइड्रोजन को और ओक्सिजन को लिये हो, इनका एक अनुपात होगा, क्या ध्यान रखना भार के विचार से जल को एक अनुपात आठे जल को बनाने के लिए हाइड्रोजन और ऑक्सिजन के अनुपात एक अनुपात आठ में लेना तुम्हें बता रहा है इसका मतलब बताया कि हाइड्रोजन को तुम एक गराम लेना तो ऑक्सिजन को तुम लेना कितना गराम आठे गराम जब ये दोनों आपस में सन्यों करेंगे तब तुम्हारा बन जाएगा जल और जल एक क्या है ये ओपिक है बासमन में होगा आ गया होगा क्या बोले ये बाते कि योगी के शर्वदा योगी के शर्वदा दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित भार के विचार से एक निश्चित अनुपात में रसाइनिक सन्यों के फल्स्वरू बनते हैं जैसे जल एक योगी खै नाइंत क्लास में ये कोशन पूछा पुष्टा थभुगा कि जल एक जोई खै कैसे प्रमारित करना था इसका उतर दे रहा हूं जल एक क्या है जोगी खै तीक है जल को किसी भी स्गोत जैसे समुद्रे तलाब नदी पोखर जील आदी से क्यों न ले लिया जाए क्यों न ले लिया जाए ये ये जल के वल्दो तक्तों हाइड्रोजन एवं ओक्सिजन से ही क्या होते हैं मिलकर बने होते हैं क्या होते हैं हाइड्रोजन एवं ओक्सिजन से ही मिलकर बने होते हैं निर्मी तो होते हैं ठीक है इसमें हाइड्रोजन एवं ओक्सीजन का भार के विचार से अनुपात कितना होता एक अनुपात आठ होता है फिर से एक बार मुना मान ले क्या चीज़ ये बाते मैं बता दूँ कि सबसे पहले बता दूँ कि सन 1799 इसवी में प्रावुष्ट नामक बैग्यानिक ने इस्थिर अनुपात का नियम या इस्थिर संग्रटन का नियम दिया था इस नियम के अनुसार बताया योविक सरवदा दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित भार के विचार से एक निश्चित अनुपात में रासायनिक सनियों के फल स्वरुप बनते हैं रासायनिक सनियों के फल स्वरुप निर्मित होते हैं क्या कहलाता है यही जो कहलाता है इस्थिर अनुपात का नियम कहलाता है जैसे मुना एक बार कि जल को आप किसी भी सुरोत से प्राप्त कर लो जल के वल हाइड्रोजन एवं ऑक्सिजन दो ततों से ही निर्मित होता है जिसमें हाइड्रोजन एवं ऑक्सिजन के भार के विचार से अनुपात एक अनुपात आठ होता है आप ये भी समझ लो कि आप किसी भी सुरोत से कार्बन डाय ओक्साइड को ले लो, बाई मंडल से ले लो या जल्म में घुलित कार्बन डाय ओक्साइड के बात करो तीक है लेकिन ये बने किसे होते हैं कार्बन और ओक्सीजन से ही निर्मित होते हैं ठीक है और इन कार्बन इवं ओक्सीजन के अनुपात जो होता है ये तीन अनुपात आठ के अनुपात में ही कार्बन डायोकसाइड बनाएंगी यदि तीन अलुपात आठ के रूप में आप नहीं लिया तो कार्बन डायोक्साइड नहीं बनेगा कोई भी क्या बनेगा यह पता नहीं बात तो समझ गए होंगे के लिए कोई तो दिकत नहीं हुआ होगा बोलिए समझ में आ गया ना चलिए ठीक है हाँ तो चलिए लिखा रते हैं ठीक है भी भी चलिए साब करता हूं और आपको लिफा का में फटाफ़ लिख लीजिए कलियर को समय सी रहेंगा ठीक है कोई दिकत नहीं समझ गया होंगे मेरे ख्याल से चलिए चाहिए तो दिख्खें उत्तर चलते हैं उत्तर दिख्वाइदे आपनों को ठीक है देखिए एंसर योगी के सर्वदा सर्वदा दो या दो से अधीके दो या दो से अधीक ततों ततों के एक निश्चित एक निश्चित भार के बिचार से भार के बिचार से एक निश्चित अनुपात में एक निश्चित अनुपात में में रशायनी के रशायनी के शन्योग है शन्योग के के वाल स्वरू उपे क्या कल आते हैं कि इसी को कहते हैं क्या चीज्चित कॉमा यही पर खड़ी पाई देदेना और देख करके हम लोग रूप जाएंगे ठीक है अब देखो जैसे में लेना जैसे हम लोग देएंगे क्या चीज्चित जैसे जल क्या है जल एक योगी के योगी के है जिसे जिसे किसी भी किसी भी सुरूत किसी भी सुरूत से सुरूत जैसे डालता हूँ जैसे समूद्रे समूद्रे जिल तलाब तलाब आदी करता हूँ आदी ठीक है से आदी से क्यों ना क्यों न ले लिया जाए क्यों न ले लिया जाए समूद्रे आगे क्या बोलाँ ना क्यों न ले लिया जाए ये सभी ये सभी ये सभी सभी हाइड्रोजन हाइड्रोजन एवां ओक्सीजन ये सभी हाइड्रोजन एवां ओक्सीजन से ही मिलकर मिलकर बने होते है ठीक है अब यहाँ देखू क्या बोलती है कि आप किसी भी सुरूट से लो जल है ना लेकिन ही बना किसी है कि अबल हाइड्रोजन एवां ओक्सीजन से ही मिलकर बने होते हैं ठीक है इस जल के निर्मारा थोड़ी से निरता हूँ इस जल इस जल के निर्मार निर्मार में हाइड्रोजन हाइड्रोजन एवां एवां oxygen का भार के विचाव से अनुपात एक अनुपात आठ होता है क्लियर एसकी इनसर्ट ले लिज्ये ताकि थोड़ा अब्जेक्टिव पार्ट में लिखवा दू ले लिए होंगे हुआ भूलिये ओगया चलो पड़िये बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलो अब यहां अब्जेक्टिव में प्रस्न की बात क किसन करेगा देखिए क्या क्रिस्टन है जला ध्यान दीजिएगा देखिए तो कोई बरच चीज नहीं बहुत चोटी पार्ट में बात करने जा रहा हूं देखिए क्रिशन यह है कि एस्थिर आनुपात आनुपात का नियाम किस ने दिया किस ने और और कब दिया था कब दिया था ठीके तो उत्तर दोगे कौन भीया प्राउस्ट प्राउस्ट नामक बैग्यानी कब शत्र निनानबे इस भी में चलिए आप लोग के लिए समझ गए होंगे मेरे ख्याल से चलिए इसको में स्किन सोट ले लिएगा लिख लेजेगा यह अब्जेक्टिव जेनल कंपेटिशन यह कभी आप लोग भविश्ट में काम आएंगे ऐसे प्रसनों के तो मैं एक और क्या कहा जाता है एक पोलिंदा ही दूबत नहीं पड़ेगी इतना मैं बतायता हम आप लोगों और नहीं भी भरोसा होगा तो आप मेरे यहां पड़े पिछले वर्स के एस्टूरेंट से पूछ लिए कि मैं कितने अब्जेक्टिव आप लोग लिखवाता रहता हूं ठीक है चलिए तब तक लिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपी के साथ